अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ इरम और आप देख रहे हैं my home with kitchen. तो आज मैं बना रही हूँ chana chaat. One teaspoon salt, बारीक कटी हुई हरी मिर्चें, टू टीस्पून हरा धनिया, इमली की चटनी, इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। वन कप दही, बॉयल हुए चने, इसमें मैंने सोडा डाल के रात को भिगो के रख दिया था। बॉयल हुए हुए आलू, चॉप हुई हुई प्याज, चॉप हुआ हुआ टमाटर मीडियम साइज़ का, हाफ टी स्पून कुटे हुए मिर्च, चाट का मसाला वन टीस्पून, पापड़ी और दही बड़े। तो मैंने चने डालेंगे एक बॉल में, थोड़े से चने डालेंगे। थोड़े चने मैंने दूसरी लेयर बनाने में रखे हैं। आलू डालेंगे, थोड़े से ही हम आलू डालेंगे, वो आलू हमने रख दिए हैं। तो ये बड़े डालेंगे। मेरे बाज़ार के हैं, अगर आपके होममेड हैं तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमने रख दिए हैं, दूसरी लेयर में काम आएंगे। चॉप हुई भी प्याज डालेंगे, थोड़ी सी रख दी थोड़ी सी प्याज हमने। टमाटर डालेंगे, थोड़े से टमाटर हम बचा लेंगे गार्निश के लिए। दही डालेंगे और डालेंगे थोड़ी सी, और डालेंगे, फैला लेंगे इसे। कुटे हुए मिर्च डालेंगे, थोड़ी सी ये डालेंगे, थोड़ी सी हमने रख लेंगे। चाट का मसाला डालेंगे, थोड़ा सा हमने रख लिया है। हरी मिर्च बारीक कटी हुई डालेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे, थोड़ा सा हमने रख लिया है, दूसरी लेयर में हमारे काम आएगा।
चलो हम पापड़ी डालेंगे थोड़ी सी। ये भी मैंने बाज़ार में ली, इंशाल्लाह इसकी recipe ज़रूर मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। चने डालेंगे फिर से थोड़े से। अब दूसरी लेयर बनाना स्टार्ट करेंगे हम। अच्छा, नमक हमने नहीं डाला, नमक हम बाद में डालेंगे। चने हमने सारे डाल दिए हैं। अब हम उसमें दही बड़े डालेंगे। हम इसमें इमली की चटनी डालेंगे। मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, इससे आने वाली मेरी हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचेगी, बिल्कुल फ्री है। अब हम इसमें आलू डालेंगे, सॉल्ट डालेंगे। सॉल्ट हमने पहले इसलिए नहीं डाला, इसलिए ऊपर डाला ताकि अच्छे से मिक्स हो जाएगा। जब हम डिश आउट करेंगे तो हम अच्छे से इसे मिक्स करके खाएंगे। दही डालेंगे। दही मैंने एक बोतल में डाल दी थी, इसे अच्छी तरह मैश कर लिया था क्योंकि क्योंकि स्पून से सही डल नहीं रही थी इसलिए। फिर से दही डालेंगे, इमली की चटनी डालेंगे, टमाटर डालेंगे और प्याज डालेंगे चॉप हुई हुई। हरा धनिया और हरी मिर्ची डालेंगे जो हमने बचा ली थी। कुटी हुई मिर्चें डालेंगे और चाट का मसाला डालेंगे और इसके ऊपर थोड़ी सी पापड़ी डाल देंगे। देखिए chana chaat हमारी कितनी अच्छी तैयार है। इस recipe को ज़रूर ट्राई करें।